जय श्री कृष्णा, राधे राधे। जय हो गणेश जी भगवान की जय, जय हो चौथ माता की जय। आइए आज हम इस वीडियो में फाल्गुन मास की गणेश चौथ की और गणेश जी की प्रमुख प्रमुख व्रत कथाएं सुनेंगे। आइए पहली कहानी सुनते हैं। एक बार एक गांव में एक विधवा महिला अपने बेटे के साथ रहती थी। बुढ़िया माई चौथ माता व गणेश जी की परम भक्त थी। वह हर महीने की चौथ का व्रत रखती थी और गणेश जी और चौथ माता का व्रत करती थी। वह विधवा महिला मेहनत मजदूरी करके अपने और अपने बेटे का पेट पालती थी। इस तरह समय बीत रहा था। जब बेटा थोड़ा जवान हुआ तो विधवा महिला ने एक सुसंस्कृत लड़की से अपने बेटे का धूमधाम से विवाह करा दिया। विधवा महिला ने बहुत प्रयत्न किया कि बेटा कमाए और घर की जिम्मेदारी उठाए, लेकिन बुढ़िया का बेटा बड़ा ही आलसी और कमजोर था। वह हर बार यही कहता कि माँ, मैं काम ढूंढ रहा हूँ, इस महीने में नहीं तो अगले महीने मुझे जरूर काम मिल जाएगा। बुढ़िया माई अपने बेटे के जवाब से दुखी रहने लगी। एक दिन बुढ़िया माई की बहू ने अपनी सास से कहा कि माँ जी, अब ये जिम्मेदारी आप मुझे सौंप दीजिए, अब मुझे ही कोई उपाय ढूंढना पड़ेगा ताकि आपका बेटा कमाने की सोचे। तब बुढ़िया माई ने अपनी बहू से कहा कि बहू, अब तू ही कुछ कर सकती है, मैं तो कुछ नहीं कर पाई। तब उस दिन जब बुढ़िया के बेटे ने भोजन मांगा तो उसकी पत्नी ने भोजन की थाली परोसते हुए कहा कि लो बासी कुसी भोजन खा लो। बुढ़िया के बेटे ने जब ये सुना तो उस समय तो उसने कुछ नहीं बोला। वह रोटी खाकर चादर ओढ़ कर खटिया पर सो गया। रात्रि में जब फिर से बुढ़िया के बेटे ने भोजन मांगा तो बहू ने भोजन की थाली रखते हुए कहा कि लो बासी कुसी भोजन खा लो। अब तो बुढ़िया के बेटे की बहू रोज भोजन परोसते समय अपने पति को यही ताना देने लगी। तब एक दिन बुढ़िया के बेटे से ताने सहन नहीं हुए। उसने इसकी शिकायत अपनी माँ से करी और कहा कि माँ, देख तेरी बहू जब भी मुझे भोजन परोसती है तो कहती है कि लो बासी कुसी भोजन खा लो। तब उसकी माँ अपने बेटे से बोली कि बेटा, तेरी पत्नी तुझे ऐसा क्यों कहती है, तू उसी से पूछ ले। तब उसने अपनी पत्नी से पूछा तो पत्नी बड़ी ही समझदार थी। उसने कहा कि मैं सची तो कहती हूँ, आप तो कुछ कमाते नहीं हैं, आप अपनी माँ की कमाई की रोटी खाते हो, तो यह तो आपके और मेरे लिए दोनों के लिए ही बासी कुसी भोजन हुआ।
यह सुनते ही बुढ़िया के बेटे को बर्दाश्त नहीं हुआ। उसने अपनी माँ से कहा कि माँ, मैं आज ही परदेश कमाने जा रहा हूँ। अब मैं घर तभी लौटूंगा जब कमा लूँगा। अब मैं खूब सारा धन कमा कर ही लौटूंगा। ऐसा कहकर वह चार रोटी और अचार कपड़े में बांधकर परदेश कमाने निकल पड़ा। चलते चलते बुढ़िया का बेटा गांव से बाहर एक जंगल में एक पीपल के पेड़ के नीचे जाकर बैठ गया। उस पेड़ पर चार चुड़ैल रहती थी। उस चुड़ैल के डर से उस रास्ते से कोई भी इंसान तो क्या जानवर पशु पक्षी तक आते जाते नहीं थे। बुढ़िया के बेटे को भूख प्यास सताने लगी। साथ ही उसे अपनी पत्नी के ऊपर भी गुस्सा आ रहा था। उसकी पत्नी का नाम कालिका था। बुढ़िया का बेटा जोर जोर से चिल्लाते हुए बोला कि कालिका, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं, तूने मुझे क्या समझ रखा है। फिर उसने चार रोटियां निकाली और अचार निकाला और रोटी खाते हुए बोला, एक खाऊं, दो खाऊं, तीन खाऊं कि चारों ही खा जाऊं। उस पेड़ पर जो चार चुड़ैल रहती थी उनमें सबसे बड़ी चुड़ैल का नाम कालिका था। वे चारों चुड़ैल डर गई कि आज तो हमसे भी बड़ा कोई पिशाच भूत प्रेत यहाँ आ गया है। वह तो हमारा नाम भी जानता है, वह हम चारों को खा जाएगा। तब उन चारों चुड़ैलों ने पेड़ पर से उतरकर बुढ़िया के बेटे के सामने हाथ जोड़कर खड़ी हो गई और बोली कि हे दैत्यराज, आप हम चारों को छोड़ दीजिए, हमें मत खाइए। बुढ़िया का बेटा उन चारों चुड़ैलों को देखकर एक बार तो डर गया और मन ही मन सोचने लगा कि मैं तो चार रोटियां खाने की बात कर रहा था और यह चुड़ैल खुद को समझ रही है। बुढ़िया के बेटे ने अपने डर को छिपाते हुए कहा कि अरे चुड़ैलों, आज तो मैं तुम चारों को खाकर ही अपनी भूख शांत करूंगा। तब वे चारों चुड़ैल बोली कि हे दैत्यराज, हम तुम्हें बहुत सारा धन देंगे जो हमने इस नगर के राजा के खजाने से लूटा है। तुम उस खजाने को ले लो और हमें छोड़ दो। तब बुढ़िया का बेटा बोला कि ठीक है, लेकिन तुम चारों इस स्थान को छोड़कर हमेशा हमेशा के लिए चली जाओ। तब वे चारों चुड़ैल मान गई और सारा खजाना रख कर वहां से गायब हो गई। बुढ़िया का बेटा धन पाकर बहुत खुश हुआ। तभी उसकी ईमानदारी जाग पड़ी। वह सोचने लगा कि धन तो बहुत जल्दी खर्च हो जाएगा, अगर मैं यह सारा धन नगर के राजा को ले जाकर के दे दूं तो शायद राजा प्रसन्न हो जाए और मुझे अपने यहाँ महल में काम पर रख ले। यह सोचकर बुढ़िया का बेटा नगर के राजा के पास महल में धन लेकर पहुंचा और राजा को सारा धन पकड़ाकर पूरी सच्चाई राजा को बता दी। लेकिन राजा को बुढ़िया के बेटे की बात पर यकीन नहीं हुआ। राजा ने कहा कि तुम झूठ बोल रहे हो, तुम्ही ने मेरे खजाने में से धन चुराया है और अब तुम ही वापस धन रखने आए हो। तब राजा ने अपने सिपाहियों से कहकर बुढ़िया के बेटे को जेल में डलवा दिया। इस तरह पूरा एक साल निकल गया। तब एक दिन जब फाल्गुन मास की गणेश चौथ थी, तब सास और बहू दोनों ने उस दिन व्रत रखा, चौथ माता और गणेश जी का पूजन किया और प्रार्थना करने लगी कि हमारा बेटा वापस घर आ जाए। तब चौथ माता और गणेश जी ने सोचा कि आज इनकी नहीं सुनेंगे तो कलयुग में हमें कौन मानेगा। तब उसी रात्रि को चौथ माता और गणेश जी ने राजा को सपने में दर्शन देकर कहा कि हे राजा, जिसे तुमने चोर समझकर जेल में डाला है वह चोर नहीं है, उसने जो कहा वह सत्य कहा था। हे राजा, जो धन तुमने उससे लिया है उससे दुगना धन देकर उसे छोड़ दो, नहीं तो मैं तेरा सुख वैभव सब नष्ट कर दूंगा। दूसरे दिन राजा ने अपना स्वप्न दरबार में सुनाया। तब राजा के राज्य ज्योतिषी ने कहा कि हे महाराज, आप उस व्यक्ति को छोड़ने का आदेश दे दीजिए। तब राजा ने बुढ़िया के बेटे को छोड़ दिया और उसे दुगना धन देकर विदा कर दिया। साथ ही उसकी सच्चाई और ईमानदारी को देखकर राजा ने उसे अपने यहाँ मंत्री पद पर नियुक्त कर लिया। साथ ही पूरी नगरी में ये घोषणा करवा दी कि सभी को हर महीने की गणेश चौथ का व्रत करना चाहिए और चौथ माता और गणेश जी का पूजन करना चाहिए। हे चौथ माता, हे गणेश जी भगवान, जैसे आप बुढ़िया और बुढ़िया के बेटे की बहू के चौथ माता के व्रत से खुश हुई, वैसे सबके ऊपर होना, कहानी कहने वाले के ऊपर, सुनने वाले के ऊपर और हुक्कारा भरने वाले के ऊपर। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। आइए अब हम फाल्गुन मास की गणेश चतुर्थी की दूसरी कथा सुनते हैं। प्राचीन काल में युवनाश्व नाम का एक राजा था। वह राजा बड़ा ही धार्मिक प्रवृत्ति का था। वह आए दिन गरीबों, देवताओं और ब्राह्मणों को अन्न, वस्त्र, रुपया का दान किया करता था। उस राजा के राज्य में विष्णु शर्मा नाम का एक तपस्वी ब्राह्मण रहता था। वह वेद वेदांग का और धर्मशास्त्र का ज्ञाता था। विष्णु शर्मा ब्राह्मण के सात पुत्र और सात पुत्र वधुएं थी और खूब सारे पोता पोती थे। वे सभी धन धान्य से समृद्ध थे, परंतु पारस्परिक कलह के कारण सभी बेटे अलग-अलग रहते थे। विष्णु शर्मा ब्राह्मण प्रत्येक पुत्र के घर से बारी-बारी से एक-एक दिन भोजन करता था। विष्णु शर्मा ब्राह्मण गणेश भगवान और चौथ माता का परम भक्त था। उसकी पत्नी का बहुत पहले ही देवलोक गमन हो चुका था। विष्णु शर्मा ब्राह्मण हर महीने की चौथ का व्रत करता था।
इस तरह समय बीत रहा था। विष्णु शर्मा ब्राह्मण अब बुजुर्ग हो चला था, बीमार भी रहने लगा था। बुढ़ापे और बीमारी के कारण उसकी सभी बहुएं उसका बहुत अनादर करती थी। बहुओं से तिरस्कृत होकर विष्णु शर्मा ब्राह्मण अकेले में खूब रोता था। तब एक बार की बात है, विष्णु शर्मा ब्राह्मण का गणेश चतुर्थी का व्रत था। तब वह अपनी बड़ी पुत्र वधू के पास उसके घर गया और अपनी बड़ी बहू से बोला कि बहू रानी, आज मेरा गणेश चतुर्थी का व्रत है, क्या तुम मुझे पूजन की सामग्री दे दोगी? गणेश जी तुम्हारे ऊपर प्रसन्न होंगे, तुम्हें खूब धन देंगे। ससुर की बात सुनकर बड़ी बहू नाराज होते हुए बोली कि पिताजी, मुझे घर के अन्य काम भी करने हैं, मुझे फुर्सत नहीं है, फिर मैं इन झमेलों में पड़ना नहीं चाहती। पिताजी, आप हमेशा ही कोई न कोई नाटक करते हैं, आज आप गणेश जी का बहाना लेकर आ गए। मैं गणेश जी और गणेश जी के व्रत को नहीं जानती, आप यहाँ से चले जाइए। बड़ी बहू ने ससुर का अपमान कर दिया। बड़ी बहू से अपमानित होकर विष्णु शर्मा ब्राह्मण अन्य पांच बहुओं के पास बारी बारी से गया, परंतु सभी ने ऐसा ही बर्ताव किया। सभी जगह से अपमानित होकर विष्णु शर्मा ब्राह्मण दुखी हो गया और अंत में वह सातवीं बहू के घर आकर उदास होकर बैठ गया। सातवीं बहू बड़ी ही गरीब थी। सातवां बेटा कमाता नहीं था, वह दुखी बैठा था। तब सातवीं बहू ने जब अपने ससुर को उदास देखा तो उदासी का कारण पूछने लगी। तब ससुर ने उसे पूरी बात बता दी और साथ ही कहा कि बहू, मैं तुमसे भी यह बात कहने वाला था, परंतु तुम तो बहुत गरीब हो, तुम्हारे पास व्रत की सामग्री एकत्रित करने के लिए धन कहाँ से आएगा? यही सोचकर मैं उदास बैठा हूँ। तब बहू ने अपने ससुर से पूछा कि पिताजी, इस व्रत को करने से क्या फल मिलता है? तब ससुर ने कहा कि बहू, इस व्रत को करने से सभी सिद्धियां सुलभ हो जाती है, सभी कष्टों का अंत हो जाता है। धन चाहने वाले को धन मिलता है, पुत्र चाहने वाले को पुत्र मिलता है, निरोगी कंचन जैसी काया मिलती है और कुंवारे लड़के लड़कियों का शीघ्र विवाह होता है, बुजुर्गों को बैकुंठ का वासा मिलता है। जो मनुष्य जिस इच्छा से इस व्रत को करता है, भगवान गणेश और चौथ माता उसकी वही इच्छा पूरी कर देती है। तब बहू अपने ससुर से कहने लगी कि पिताजी, आप दुखी मत होइए, आप अपनी इच्छा अनुसार इस व्रत को कीजिए, मैं भी आपके साथ संकटनाशक व्रत को करूंगी, शायद इससे हमारे दुखों का निवारण हो जाए। इतना कहकर बहू पड़ोस में भिक्षा मांगने चली गई और ससुर के लिए भिक्षा मांग कर के ले आई। फिर उसने थोड़ा सा घी डालकर आटा सेका गुड़ डालकर के उसने चार लड्डू बनाए। चंदन, फूल, धूप, अक्षत, फल, दीप, नैवेद्य तथा तांबूल रखकर ससुर के साथ गणेश जी और चौथ माता का पूजन किया, कथा कहानी सुनी। उसके बाद रात्रि में जब चंद्रमा आ गया तो अपने ससुर के साथ उसने स्वयं भी चंद्रमा को अर्घ्य दिया। फिर उसने अपने ससुर को भोजन कराया, पति को भोजन कराया। पति और ससुर को भोजन कराने के बाद उसके लिए कुछ भी भोजन नहीं बचा तो वह पानी पीकर ही रह गई। अर्धरात्रि के बाद अचानक से विष्णु शर्मा ब्राह्मण को उल्टी और दस्त होने लगे, जिससे उनके हाथ और पैर और कपड़े खराब हो गए। बहू ने अपने ससुर के हाथ पैर धुलवाए और कपड़े बदलवाए। वह अपने ससुर की हालत देखकर दुखी हो गई। पूरी रात्रि वह अपने ससुर की सेवा करती रही। रात भर वह यही सोचती रही कि मेरी ही पूजा पाठ में कोई कमी रह गई होगी, इसीलिए मेरे ससुर की तबीयत खराब हुई है। रात भर वह सो नहीं पाई तो उसका रात्रि जागरण हो गया। सुबह के चार बजने वाले थे। उसने देखा कि उसके ससुर की तबीयत अब ठीक है और उन्हें नींद आ रही है, तो वह भी थोड़ी देर के लिए आंख बंद करके सो गई। दिन भर की थकी हुई होने के कारण, रात भर ससुर की सेवा करने के कारण वह थक गई थी, तो उसे लेटते ही नींद आ गई। थोड़ी देर के बाद ही सुबह हो गई। चिड़िया चहचहाने लगी। तभी छोटी बहू की आंख खुल गई। तब छोटी बहू ने क्या देखा कि उसका घर अन्न धन के भंडार से भरा पड़ा है। जगह जगह अन्न धन के ढेर पड़े हैं। उसका घर अन्न धन से प्रकाशित हो रहा है। उधर ससुर के भी उल्टी दस्त बंद हो चुके थे। आश्चर्य में पड़कर छोटी बहू अपने ससुर से पूछने लगी कि पिताजी, हमारे घर में इतना सारा अन्न धन का ढेर कहाँ से आया? इतने सारे सोने चांदी के आभूषण, कीमती वस्त्र और अन्न और धन का ढेर कौन रख कर के गया? पिताजी, क्या कोई चोर नगर के राजा का धन हमारे घर में डाल गया? सातवीं बहू की बात सुनकर विष्णु शर्मा ब्राह्मण बोला कि हे कल्याणी, यह सब तुम्हारी श्रद्धा का फल है। तुम्हारी भक्ति से गणेश जी और चौथ माता प्रसन्न हुए हैं। इस व्रत के प्रभाव से ही गणेश जी और चौथ माता ने तुम्हें यह संपत्ति दी है। सातवीं बहू कहने लगी कि पिताजी, आप धन्य हैं। आपकी कृपा से ही गणेश जी और चौथ माता प्रसन्न हुई है और हमारी गरीबी दूर हुई है। आपकी वजह से ही हमारे घर में अतुल संपत्ति आई है। पिताजी, आप धन्य हैं। इस प्रकार सातवीं बहू बार बार ससुर के पांव पड़ने लगी। जब छह बड़ी बहुओं को इस बात का पता चला तो वे सातवीं बहू से चिढ़ने लगी।
उन्होंने अपने ससुर से कहा कि इस बुढ़े ने पहले से ही धन संचय कर रखा होगा, इसी ने ही यह सारा धन सातवीं बहू को दिया है। परिवार में कलह देख कर विष्णु शर्मा ब्राह्मण ने अपनी सातों बहुओं से कहा कि इसमें इसका और मेरा कोई दोष नहीं। इसने कल फाल्गुन मास की गणेश चौथ का व्रत रखा, मेरी पूजा करी और मुझे पूजन सामग्री उपलब्ध करवाई, जिससे प्रसन्न होकर गणेश जी भगवान ने इसे कुबेर जैसी संपत्ति प्रदान करी है। हे बड़ी बहुओं, मैं पहले तुम्हारे घर आया था और पूजन सामग्री देने का अनुरोध कर रहा था, परंतु तुम लोगों ने मुझे दुत्कार दिया। लेकिन छोटी बहू हर घर से भिक्षा मांग कर के लाई और पूजन सामग्री जुटाई। इसने गणेश भगवान का मेरे साथ पूजन किया और व्रत किया। इसी से गणेश भगवान और चौथ माता प्रसन्न हो गए और इसे धन दौलत दिया है। उस ब्राह्मण के छह पुत्र बड़े दरिद्र, रोगी और दुखी हो गए। केवल छोटा पुत्र ही इंद्र के समान भाग्यशाली बना। जब अगले साल फाल्गुन मास की कृष्ण चतुर्थी व्रत का दिन आया तो छह बड़ी बहुओं ने भी गणेश चतुर्थी का व्रत किया, जिससे वे भी धनवान हो गए। फाल्गुन मास की गणेश चतुर्थी का व्रत जो कोई भी करेगा उसका घर धन धान्य से भर जाएगा। गणेश चतुर्थी व्रत के प्रभाव से राज्य की कामना करने वाले को राज्य की प्राप्ति होती है। धन की इच्छा करने वाले को धन मिलता है, पुत्र की इच्छा करने वाले को पुत्र मिलता है। कुंवारे लड़के लड़कियों का शीघ्र विवाह होता है और बुजुर्गों को बैकुंठ का वासा मिलता है। हे गणेश जी भगवान, हे चौथ माता, जैसे आप सातवीं बहू के व्रत से संतुष्ट हुए, जैसे आपने उसका घर अनधन के भंडार से भर दिया, वैसे हमारा भी भरना। कहानी कहने वाले का, सुनने वाले का और हुक्कारा भरने वाले का। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। आइए अब हम बुधवार में सुनी जाने वाली गणेश जी की प्रमुख प्रमुख पांच कहानियां सुनते हैं। कहानी सुनने से पहले हमें बोलना चाहिए, सोना की चौकी मोतियों का हार, गणेश जी भगवान मेरे जीव का आधार। ये पांच बार बोलना चाहिए। उसके बाद बोलना चाहिए गणेश जी के पांच नाम, गणेश जी, गणेश जी, गणेश जी, गणेश जी, गणेश जी। उसके बाद हम कहानी सुनेंगे। गणेश जी की कहानी। एक राजा के दो रानियां थी। बड़ी रानी के दो पुत्र थे, लेकिन छोटी रानी के कोई संतान नहीं थी। बड़ी रानी बड़ी ही कुटिल, गुस्सैल और घमंडी स्वभाव की थी, जबकि छोटी रानी बड़ी ही दयालु, मिलनसार और धार्मिक स्वभाव की थी।
छोटी रानी गणेश भगवान की परम भक्त थी। वह हर बुधवार का व्रत करती थी और गणेश जी का पूजन किया करती थी। हमेशा गजानन जी गजानन जी गजानन जी करती रहती थी। राजा दोनों रानियों को बराबर का समय देते थे। एक दिन बड़ी रानी के पास जाते थे तो एक दिन छोटी रानी के पास जाते थे। लेकिन जब भी राजा छोटी रानी के पास जाने लगते तो बड़ी रानी किसी न किसी बहाने से राजा को खुद के पास रोक लेती थी। तब एक बार की बात है, राजा हमेशा की तरह शहर किसी काम से जा रहे थे तो उन्होंने बड़ी रानी से पूछा कि शहर से कुछ मंगवाना हो तो बता देना। तब बड़ी रानी ने बहुत बड़ी सामान की लिस्ट बना करके राजा को पकड़ा दी। उसके बाद राजा ने छोटी रानी से पूछा, लेकिन छोटी रानी हमेशा की तरह मना कर देती है और बोलती है कि हे महाराज, मेरे पास आपका दिया हुआ सब कुछ है, मुझे कुछ नहीं चाहिए। और फिर गजानन जी गजानन जी करने लगती। तब एक मंत्री ने राजा से कहा कि हे महाराज, आपकी छोटी रानी कभी अपने लिए कुछ नहीं मंगवाती है। अगर आप कहें तो हम उनके लिए इस बार शहर से पीतल के गणेश जी की मूर्ति लाकर के दे देवें। तब राजा ने कहा कि मंत्री जी, आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं, मुझे याद नहीं रहता, लेकिन आप याद रखना। उसके बाद राजा शहर में गए। शहर में जाने के बाद राजा ने अपना काम निपटाया और बड़ी रानी ने जो सामान की लिस्ट दी थी वह सामान उन्होंने मंत्री से मंगवा लिया। लेकिन छोटी रानी के लिए गणेश जी की मूर्ति लेना राजा भी भूल गए और मंत्री भी भूल गए और वे अपने राज्य की ओर लौटने लगे। अभी वे आधे रास्ते में ही लौटे थे कि मंत्री को गणेश जी की मूर्ति लेने वाली बात याद आई। मंत्री ने राजा से कहा कि हे महाराज, मुझे माफ करना, लेकिन हम तो छोटी रानी के लिए गणेश जी की मूर्ति लेना ही भूल गए हैं। तभी अचानक सड़क के दूसरी तरफ उन्हें एक मूर्ति बेचने वाला दिखाई दिया। उसके पास सभी देवी देवताओं की भगवान की मूर्तियां थी। राजा और मंत्री की नजर उस मूर्ति बेचने वाले के ऊपर पड़ी। राजा ने मंत्री को भेजकर एक अच्छी सी पीतल की गणेश जी की मूर्ति मंगवा ली। उसके बाद राजा और मंत्री महल में आए। राजा ने बड़ी रानी को उसके द्वारा मंगवाया हुआ सारा सामान पकड़ा दिया। उसके बाद राजा छोटी रानी के कक्ष में गए और गणेश जी की पीतल की मूर्ति पकड़ाई। छोटी रानी गणेश जी की प्रतिमा देखकर बहुत खुश हुई। उसने गणेश जी की प्रतिमा को अपने कमरे में अलमारी में रख दिया। अब वह रोज पूजा पाठ करने लगी। इस तरह तीन महीने बीत गए। तीन महीने बीतते ही महल में एक के बाद एक करके अनेक सुसमाचार आने लगे। राजा का पड़ोसी राज्य से कई वर्षों से युद्ध चल रहा था। वहां से खबर आई कि पड़ोसी राज्य हार गया है। दूसरी खुशखबरी यह आई कि राजा के राज्य में कई वर्षों से सूखा पड़ा हुआ था। तभी अचानक से नदी, तालाब, कुएं, जलाशय सभी जल से लबालब भर गए। सभी बाग बगीचे फल फूलों से लथपथ हो गए। फसल भी बहुत अच्छी हुई। उसके बाद राजा को तीसरा शुभ समाचार मिला। छोटी रानी ने एक दिन राजा से कहा कि महाराज, आप पिता बनने वाले हैं, जो गर्भ ठहर गया है।
अब तो जैसे राजा को पूरा विश्वास हो गया कि यह सब कुछ तो गणेश भगवान की मूर्ति महल में आने के बाद ही हुआ है। तब एक दिन मंत्री ने राजा से कहा कि महाराज, आपका सोचना बिल्कुल सही है। जब से भगवान गणेश जी हमारे महल में आए हैं तभी से यह चमत्कार हुआ है। अब राजा ने बड़ी रानी पर ध्यान देना कम कर दिया। अब राजा पूरे समय छोटी रानी के पास ही रहने लगे। बड़ी रानी को तो जैसे काटो तो खून नहीं जैसी हालत हो गई। तब एक दिन उसने अपनी दासियों से कहा कि तुम छोटी रानी के महल में जाओ और गणेश जी की प्रतिमा को महल के कुएं में डाल दो, न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी। तब चार दासियां छोटी रानी के महल में गई। दो दासियां छोटी रानी से बातें करने लगी और दो दासियां गणेश जी की मूर्ति कक्ष में खोजने लगी। तभी उन्हें मूर्ति दिखाई गई। तब एक दासी ने मूर्ति ओढ़नी में छुपाई और ले जाकर महल के कुएं में गिरा दिया। उसी रात उस कुएं में एक सोने के फूल वाला पेड़ उग आया। सुबह सभी ने उस सोने के फूल को पेड़ पर देखा तो हर कोई उस फूल को लेना चाहता था, लेकिन जो भी उस फूल को लेने के लिए हाथ बढ़ाता तो फूल और ऊपर हो जाता। यह देखकर सभी दरबारी, मंत्री, बड़ी रानी, दास दासियां, राजा सभी उस फूल को लेने के लिए वहां पहुंचे, लेकिन वह फूल किसी के भी हाथ में नहीं आया। तभी एक मंत्री का ध्यान गया। उस मंत्री ने राजा से कहा कि महाराज, यहाँ किसी के भी हाथ में यह फूल नहीं आ रहा है, आप छोटी रानी को बुलवाइए, शायद यह फूल उनके हाथ में आ जाए। तब राजा ने एक दासी को भेजकर छोटी रानी को बुलवाया। छोटी रानी वहां आई। उसने आते ही कुएं के पास अपनी झोली फैला दी तो अद्भुत आश्चर्यजनक चमत्कार हुआ। वह सोने का फूल खुद टूटकर रानी की झोली में गिर गया और सोने के गणेश जी की प्रतिमा में बदल गया। यह प्रतिमा हूबहू वैसे ही लग रही थी जैसी राजा शहर से लेकर के आए थे। राजा को और मंत्री को महान आश्चर्य हुआ। राजा ने छोटी रानी से पूछा कि हे रानी, यह कैसे हुआ? यह मूर्ति तो पहले पीतल की थी, अब यह सोने की मूर्ति में कैसे बदल गई और ये कुएं में कैसे आई? लेकिन छोटी रानी को कोई जवाब देते नहीं बना। तभी बड़ी रानी और बड़ी रानी की दासियां वहां खड़ी डर के मारे थर थर कांप रही थी। तभी वहां आकाशवाणी हुई। भगवान गणेश जी बोले कि हे राजा, यह बात तुम अपनी बड़ी रानी और उसकी दासियों से पूछो। राजा ने बड़ी रानी और उसकी दासियों से पूछा, लेकिन वे कुछ नहीं बोली, केवल आंखें नीची करके हाथ जोड़कर खड़ी रही। तभी फिर से आकाशवाणी हुई। गणेश भगवान बोले कि आप सब इस कुएं के जल में झांक करके देखो, सब पता चल जाएगा। तब राजा, मंत्री, दरबारी सभी कुएं के पानी में झांक कर देखने लगे तो, तो वह पूरा घटनाक्रम जो बड़ी रानी ने दासियों से कहा, फिर दासियां छोटी रानी के महल में गई, मूर्ति चोरी करी और मूर्ति को लाकर कुएं में डाला।
वह दृश्य कुएं के पानी में साफ साफ दिखाई देने लगा। राजा ने उसी समय बड़ी रानी और चारों दासियों को हमेशा हमेशा के लिए पुराने महल में भेज दिया और छोटी रानी को गले से लगा लिया। उसके बाद राजा ने राज्य में बहुत सुंदर गणेश जी का विशाल मंदिर बनवाया, साथ ही महल में भी गणेश जी का मंदिर बनवाया और उस मंदिर में वही सोने की मूर्ति स्थापित कर दी और पूरे राज्य में यह ढिंडोरा पिटवा दिया कि सभी को भगवान गणेश जी की पूजा करनी चाहिए, बुधवार का व्रत करना चाहिए। उसके बाद राजा छोटी रानी के साथ हर बुधवार का व्रत करने लगा और रोज गणेश जी की पूजा करने लगा। उसके बाद नवे महीने में छोटी रानी को एक सुंदर पुत्र पैदा हुआ। सभी इस जीवन का सुख भोग कर वैकुंठ को प्राप्त हुए। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। ये अब हम छींक माता की कहानी सुनते हैं। एक बार एक गांव में एक साहूकार का बेटा था। वह शहर से कमाकर घर वापस लौट रहा था। लौटते समय उसे रात हो गई। आगे घना जंगल था तो उसे एक मंदिर दिखाई दिया। साहूकार के बेटे ने सोचा कि रात्रि इसी मंदिर में बिता लेता हूँ। वह उस मंदिर में गया और चबूतरे पर जाकर सो गया। उस मंदिर में एक पेड़ के बिल में एक सांप का जोड़ा रहता था। सांप को साहूकार के बेटे पर दया आ गई। पूरी रात वह उसकी रखवाली करता रहा, क्योंकि उस मंदिर में रात्रि में जंगली पशु आते थे। तो सांप साहूकार के बेटे की रखवाली करता रहा। सुबह जब साहूकार का बेटा सोकर उठा तो उसने देखा कि एक सांप उसकी रक्षा कर रहा है। साहूकार के बेटे को सांप पर दया आ गई। साहूकार के बेटे ने वहीं ग्वाले से दूध लेकर सांप को दूध पिला दिया। उसके बाद सांप ने अपनी सर्पणी से कहा कि मैं अब डसने के लिए जाता हूँ। सर्पणी बोली कि मैं भी आपके साथ चलूंगी, लेकिन सांप ने कहा कि तुम कहाँ भटकती फिरोगी, तुम यहीं रहो, मैं तुम्हारा भोजन यहीं ले आऊंगा। तो सर्पणी बोली कि ठीक है, अगर आप जाना चाहते हैं तो चले जाइए, लेकिन आप लक्ष्मण रेखा खींच कर के जाइए, क्योंकि आपके जाने के बाद जंगल में से छोटे मोटे सांप, बिच्छू, गोयरे मेरे पास आते हैं और हंसी मजाक करते हैं। मुझे हंसी मजाक पसंद नहीं। तब सर्प ने अपनी पूंछ से वहां एक लक्ष्मण रेखा खींच दी और चला गया। साहूकार का बेटा पेड़ के पीछे खड़ा यह सब कुछ बातें सुन और देख रहा था। अभी सर्प ज्यादा दूर भी नहीं गया था कि वहां बहुत सारे छोटे मोटे सांप, बिच्छू, गोयरे, अजगर आ गए। खुद सर्पणी लक्ष्मण रेखा पार करके उनके पास हंसी ठट्टा करने पहुंच गई। साहूकार के बेटे को यह बात पसंद नहीं आई। अभी यह सर्पणी अपने सांप से कह रही थी कि इसे हंसी मजाक पसंद नहीं, और अब यह खुद ही हंसी ठट्टा करने के लिए लक्ष्मण रेखा पार करके आ गई। तो साहूकार के बेटे ने सात छोटे छोटे पत्थर उठाए और सर्पणी को दे मारा और घर चला आया। उधर सांप के वापस आते ही सर्पणी को भवन में जाकर बैठ गई। सांप ने अपनी सर्पणी से इसका कारण पूछा तो सर्पणी बोली कि आप आज उसी साहूकार के बेटे को डसकर आइए जिसकी कल रात आपने रक्षा करी थी।
तब सांप बोला कि क्या हुआ, पूरी बात बता। तब सर्पणी बोली कि आपने तो पूरी रात उसकी जाग कर रक्षा करी, लेकिन वह मुझे सात पत्थर मार कर गया है। जब तक आप उसे डसोगे नहीं मैं अन्न जल ग्रहण नहीं करूंगी, इसलिए आप उसे डस कर आइए। यह सुनकर सांप को भी क्रोध आ गया। सांप ने सर्पणी से कहा कि मैं अभी जाता हूँ और उस साहूकार के बेटे को सबक सिखा करके आता हूँ। ऐसा कहकर सांप साहूकार के बेटे को डसने के लिए निकल गया। उधर साहूकार का बेटा संध्या के समय भोजन करने बैठा। माँ पास में बैठकर पंखा जल रही थी और उसकी पत्नी भोजन परोसने के लिए थाल लेकर आई कि तभी सांप वहां पहुंच गया। सांप ने देखा कि साहूकार भोजन कर रहा है तो सांप ने सोचा कि मैं इसे पहले भोजन कर लेने देता हूँ, तब तक मैं परिंडे में बैठ जाता हूँ। उसके बाद सांप वहीं परिंडे में कुंडली मारकर बैठ गया। बहू ने जैसे ही भोजन परोसा कि उसे छींक आ गई। माँ ने भोजन परोसने से मना कर दिया। दूसरी बार बहू पानी का गिलास भरने उठी तो उसे फिर से छींक आ गई। माँ ने फिर से पानी का गिलास रखने से मना कर दिया। थोड़ी देर बाद बहू फिर उठी तो उसे फिर तीसरी बार छींक आ गई। माँ ने फिर भोजन परोसने से इनकार कर दिया। यह देखकर साहूकार का बेटा बोला कि माँ, मुझे तुम औरतों की बातें समझ में नहीं आती। आज सुबह मैंने सांप और सर्पणी की बातें सुनी। सर्पणी सांप से बोल रही थी कि मुझे हंसी ठट्टा करने वाले लोग पसंद नहीं, तो आप लक्ष्मण रेखा खींच कर जाइए। बेचारा सांप तो अपनी पूंछ से लक्ष्मण रेखा खींच कर चला गया, लेकिन सांप के जाने के बाद कुछ सर्पणी सांप बिच्छू गोयरे और अजगर से हंसी ठिठोली कर रही थी और स्वयं लक्ष्मण रेखा पार करके बाहर आ गई। मुझे ये दो मुही बातें पसंद नहीं आती, इसलिए मैंने सात पत्थर उठाए और सर्पणी को दे मारा और घर आया तो यह छींक वाली बात। ये सारी बातें सांप परिंडे में बैठा सुन रहा था कि तभी सांप को पश्चाताप हुआ। तभी वहां सर्प अपने असली रूप में प्रकट हो गया और साहूकार के बेटे को कहा कि मैं तुमसे प्रसन्न हुआ, तुम कोई तीन वरदान मांग लो। साहूकार का बेटा और उसकी माँ और बहू ने सर्प देवता को प्रणाम किया। तब उन्होंने धन, पुत्र और ऐश्वर्य और यश मांगा। तो सांप ने उन्हें तथास्तु कहा और वहां से अंतर्ध्यान हो गया। सांप वापस सर्पणी के पास आया और आते ही अपनी सर्पणी की नाक काट ली और अपनी सर्पणी से कहा कि तूने मुझे झूठ कहा, तेरी वजह से आज मैं एक निर्दोष को डस लेता, तूने तो अपना धर्म भ्रष्ट कर दिया, तेरी वजह से मेरा भी धर्म भ्रष्ट हो जाता। इस प्रकार साहूकारनी ने छींक का नियम रखा तो उसके बेटे की जान बच गई। इसलिए अगर छींक आ जाए तो थोड़ी देर के लिए शुभ काम को टाल देना चाहिए, छींक का नियम रखना चाहिए।
अब हम सुहाग की कहानी सुनेंगे। एक बार एक गांव में एक ब्राह्मण दंपति अपनी पांच बेटियों के साथ रहता था।
उस ब्राह्मण की पांचों बेटियां भगवान महादेव की परम भक्त थी। सभी भगवान महादेव जी के जल से अभिषेक करती, घी का दीपक जलाती और पांच दिन तक सुहाग की कहानी सुनती थी। चारों बेटियों का दिया तो बहुत देर तक जलता था, लेकिन पांचवी छोटी बेटी का दिया बहुत जल्दी ही बुझ जाता था। बेटी ने घर आकर अपनी माँ से यह बात कही तो माँ ने कहा कि बेटी, तू घी ज़्यादा डाल दिया कर। थोड़े समय के बाद जब वे पांचों विवाह लायक हुई तो ब्राह्मण दंपति ने पांचों का विवाह धूमधाम से कर दिया। बड़ी चार बेटियों के घर में तो खूब धन दौलत थी, लेकिन पांचवी बेटी का पति रोज कमाता था और रोज ही वे खाते थे। अगर एक दिन भी उसका पति कमाने न जाए तो उन्हें भूखा रहना पड़ता था। तब एक दिन पांचवी बेटी का पति बहुत ही कम लकड़ियां जंगल से काट कर लाया तो उसने पूछा कि आज आपने इतनी कम लकड़ियां क्यों लाए हैं? पति बोला कि आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है। तब पांचवी बेटी कुछ नहीं बोली। दूसरे दिन उसका पति जब जंगल जाने लगा तो उसकी पत्नी ने कहा कि मैं भी आपके साथ चलूंगी, हम दोनों मिलकर लकड़ी काटेंगे तो हम ज़्यादा धन कमा लेंगे। दोनों जंगल में लकड़ी काटने के लिए चले गए। लकड़ी काटते काटते ही उसकी पति की तबीयत बिगड़ने लगी और वह बेहोश होकर गिर पड़ा। तो उसकी पत्नी घबरा गई। जंगल में दूर तक और कोई नहीं था जिसकी मदद से वह अपने पति को घर ले आ पाती, इसलिए वह अपने पति के सिर को गोद में लेकर वहीं जंगल में एक पेड़ के नीचे बैठ गई और जोर जोर से करुण विलाप करने लगी। उसी समय भगवान महादेव और पार्वती जी भ्रमण करते हुए वहां पहुंचे। तब पार्वती जी महादेव जी से बोली कि देखो, कोई जंगल में करुण रुदन कर रहा है, हमें चलकर उसका हालचाल पूछना चाहिए। तब पार्वती जी और महादेव जी उसके मदद करने के लिए पहुंचे। ब्राह्मण की कन्या को रोता हुआ देखकर माता पार्वती जी ने उससे रोने का कारण पूछा तो वह ब्राह्मण की बेटी बोली कि हे माँ, मेरा पति मर गया है। तब महादेव जी ने उससे कहा कि तुम्हारा पति मर गया है, तुम इसे लेकर घर क्यों नहीं जाती? तब ब्राह्मण की बेटी रोने लगी और बोली कि मैं अकेली जी कर क्या करूंगी। तब माता पार्वती जी को उसके ऊपर दया आई और माता पार्वती जी ने महादेव जी से कहा कि आप इसके पति को जीवित कर दीजिए। तब महादेव जी उसे देखते ही पहचान गए और बोले कि तू तो वही है जिसका दीपक जल्दी बुझ जाता था। तो ब्राह्मण की बेटी ने कहा कि हाँ। महादेव जी ने माता पार्वती जी से कहा कि हे देवी, यह तो वही ब्राह्मण की बेटी है जो सुहाग की कहानी कभी पूरी नहीं सुनती थी, इसीलिए इसका दीपक भी बुझ जाता था और आज इसके पति के मरने का भी यही कारण है। तब ब्राह्मण की बेटी भगवान महादेव जी और माता पार्वती जी के चरण पकड़कर बोली कि हे देव, कि आप मेरे पति को जीवित कर दीजिए, मैं सुहाग की कहानी पांच दिन तक दोबारा पूरी सुनूंगी और आपकी पूजा करूंगी। तब महादेव जी ने माता पार्वती जी के कहने पर उसके पति के ऊपर अमृत के छींटे दिए और उसे अमर सुहाग का आशीर्वाद देकर अंतर्ध्यान हो गए। थोड़ी देर बाद उसका पति अंगड़ाई लेते हुए उठकर खड़ा हुआ और बोला कि मुझे बहुत गहरी नींद आई। उसकी पत्नी ने कहा कि ऐसी नींद तो दुश्मन को भी नहीं आनी चाहिए, आप जल्दी घर चलिए, मुझे सुहाग का उद्यापन करना है और सुहाग की कहानी सुननी है। सुहाग की कहानी पाँच दिन तक सुनी जाती है, पाँच दिन तक व्रत किया जाता है। भी स्त्रियों को अखंड सुहाग के लिए पाँच दिन तक व्रत करना चाहिए, पाँच दिन तक सुहाग की कहानी सुननी चाहिए और फिर उसका उद्यापन करना चाहिए। उद्यापन में पांच स्टील के बर्तन लेने चाहिए और उन पांच स्टील के बर्तनों में सुहाग के सभी सामान रखने चाहिए, जैसे रोली, मोली, सिंदूर, बिंदी, काजल, कांच, कंघा, ब्लाउज का टुकड़ा और दक्षिणा के रुपए और दो दो लड्डू। फिर इन सभी के ऊपर भगवान महादेव के चरणामृत का छींटा देना चाहिए और बोलना चाहिए कि हे महादेव जी, मैंने पाँच दिन तक सुहाग की कहानी सुनी है, व्रत किया है और उद्यापन में ये सभी चीजें दे रही हूँ। फिर उनमें से एक कटोरा महादेव जी के मंदिर में चढ़ाना चाहिए, बाकी के चार कटोरे और सुहाग सामग्री सहित अपने घर में बहन बेटियों को, सुहागिन बहन बेटियों को देना चाहिए। इस तरह चौथ के व्रत के अंदर सुहाग की कहानी भी सुननी चाहिए। आइए अब हम आड़ी बाड़ी की कहानी सुनते हैं। आड़ी बाड़ी सोनारी बाड़ी जी में बैठी कान कुंवारी, कान कुंवारी काई पूजा, दशा माता की बाड़ी पूजा, दिहाड़ी बाड़ी की बाड़ी पूजा, सूरज भगवान की बाड़ी पूजा, गजानन भगवान की बाड़ी पूजा, पतवारी माता की बाड़ी पूजा, तुलसी माता की बाड़ी पूजा, धर्मराज जी की बाड़ी पूजा, राम लक्ष्मण सीता माता की बाड़ी पूजा, विश्राम राम जी की बाड़ी पूजा, पूनम अमावस्या की बाड़ी पूजा, दशा माता की बाड़ी पूजा, तैतीस कोटि देवी देवताओं की बाड़ी पूजा। बाड़ी पूजा से काई होवे, अन्न होवे, धन होवे, लाभ होवे, लक्ष्मी होवे, रिद्धि होवे, सिद्धि होवे, साईं जी को साज होवे, पूता को परिवार होवे, दोईता होवे, पोता होवे, दोईता के लिए खीर रांधे, पोता बहू के लिए राबड़ी रांधे। खाटी लागा राबड़ी मीठी लागा कीर, चढ़ी चढ़ाई लेखी आई, गोरी ढूंढ विंडायक ढूंढ ले बर भांडना, सोना का ढाकना, रिमता जिमता दूध में रांध्या, सासू जी में बहू परोसे, सासू खाटलिया बहू पाटलिया, मंदरिया मंदराली बात, गले टके का हार, आ बात कठे की है, अमूल्या की डाल की कवे, सरोवर की पाल की कवे, अन्न के आटे की कवे, जल की लोटे की कवे, तुलसी के क्यारे की कवे, चार भाई बहन की कवे, जो मिले तो नगर नोता, नगर न बन पावे तो बारह मण का लाडू करे, बारह मण का लाडू न बन पावे तो छह मण का लाडू करे, छह मण का लाडू न बन पावे तो डेढ़ मण का लाडू करे, डेढ़ मण का लाडू न बन पावे तो बारह महीने की बात लेकर बारह सेर का, छह महीने की बात लेकर छह सेर का, बारह सेर में तीन सेर गुड़, तीन सेर घी, छह सेर आटा, बारह सेर का बारह लाडू करे। एक पानी की पनिहार न देवे, एक रमता बालक न देवे, एक गाय का ग्वाला न देवे, एक सास की, एक बहू की, एक बेटे की, एक माँ की, एक भाई की, एक बहन की, एक पुरानी औरत, एक छाना की छनियार, एक दशा माता के घड़े रखे, एक तुलसी के क्यारे रखे, एक समय व्रत करे, खाओ जो कर्म को पाठ जो धर्म को, या बात कहवे, खाटी मूली छाछ दे, गलेड़ी में घी दे, तलोड़ी में तेल दे, खाजा को खड़को दे, पापड़ को फड़को दे, जड़ूलो पूत दे, सासू जी को परसन दे, बहू को जीमण दे, देवरानी जिठानी खम्मा खम्मा करे, बोल बोलनी पाड़ोसन दे, तरिया हुणो गोबर दे, चोरनी आका मुँह आका चोरिया, थारे घर को धर्म थाने लागे, मारे घर को धर्म मारो बढ़ाओ, पीपल पूजो पनौती भर भर, मोतिया को थाल, दुख दर्द कम कीजो, राजपाट दीजो, उठो बहू बेटी गिलो सुको कामण गाओ, कामण की तो आवे हाथ, स्त्री रो कूचो मर्द रा हाथ, गल मोत्यारो हार, तैतीस कोटि देवी देवताओं ने नमस्कार। उठो भाई तपसी, जिमो भाई लपसी, भाई को थान भाभी को मान, थाने थारी वार्ता को फल, माने मारो बरत रो फल। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। इस तरह चौथ व्रत में चौथ व्रत की कहानी और गणेश जी की कहानी के साथ में छींक माता की कहानी, सुहाग की कहानी और साथ ही आड़ी बाड़ी की कहानी सुननी चाहिए। इससे चौथ माता और गणेश जी की कृपा बरसती है और घर में पति और पुत्र की आयु दीर्घायु होती है, घर में सुख संपत्ति का वास होता है। जय हो चौथ माता की, जय हो विनायक जी महाराज की।
फाल्गुन मास की गणेश चतुर्थी व्रत कथा सुनी, आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगी। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।